यहाँ पे यार Tata Elxsi डिमांड ना काफ़ी ज़्यादा चल रही थी। जब मैंने INSTAGRAM पे पोल डाला कि आप Tata Elxsi पे वीडियो चाहते हैं या फिर कैपलिन पॉइंट्स पे, तो ज़्यादातर लोगों ने Tata Elxsi को ही वोट कर रखा था। और यार अगर आपने अभी तक मुझे INSTAGRAM पे फॉलो नहीं कर रखा ना, तो यार ये रहा मेरा INSTAGRAM हैंडल, जाकर जल्दी से फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ पर भी मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे वीडियो चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले हम बात करेंगे कंपनी की हिस्ट्री के बारे में, उसके बाद हम कंपनी को करेंगे फंडामेंटली एनालाइज, तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे वैल्यूएशंस के बारे में और क्या मैं इस कंपनी में अभी इन्वेस्ट कर रहा हूँ। चौथे नंबर पे हम बात करेंगे कि क्या ये स्टॉक अब मल्टीबैगर बन सकता है। तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को लाइक करना ना भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो शुरुआत करते हैं इस कंपनी की हिस्ट्री के साथ। ये कंपनी शुरू हुई थी मार्च थर्टी नाइनटीन एटी नाइन को, बट इस कंपनी ने बिजनेस करना शुरू फिफ्थ मई 1989 को किया था। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस कंपनी का नाम Tata Elxsi क्यों रखा। तो यार इसके पीछे ना एक छोटी सी स्टोरी है। यहाँ पे 1970 में एक कंपनी हुआ करती थी जिसका नाम था एलेक्सी। तो एलेक्सी ना एक मिनी कंप्यूटर्स कंपनी थी, मतलब जो कि मिनी कंप्यूटर्स को बेचा करती थी। बट यहाँ पे टाटास का क्या रिलेशन था इस कंपनी के साथ, तो टाटा ग्रुप ने इस कंपनी में इन्वेस्ट कर रखा था। बट यहाँ पे 1989 में एक जनरल शिफ्ट आता है और लोग मेन फ्रेम कंप्यूटर से ज़्यादा पर्सनल कंप्यूटर्स को प्रेफरेंस देना शुरू कर देते हैं। तो इसकी वजह से कंपनी को काफ़ी लॉसेज होने लग गए और कंपनी ने डिसाइड किया इस बिजनेस को बंद करने का। और उसी साल इस कंपनी ने इस बिजनेस को नेशनल कंप्यूटर सिस्टम्स को बेच दिया। अब टाटा ग्रुप्स ने क्या किया, इस नाम को लिया और यहाँ से एक नई शुरुआत की और उसका नाम रखा Tata Elxsi. बट यहाँ पे ईयर 2000 में टाटा सन्स, जो कि टाटा ग्रुप्स की मेन कंपनी है जो कि एक्विजिशंस करती है, तो टाटा सन्स ने इस कंपनी के सारे शेयर्स एक्वायर कर लिए। यहाँ पे इस पोर्शन में मैं हिस्ट्री के बारे में ज़्यादा नहीं बता रहा, क्योंकि जब हम Fundamental Analysis में बिजनेस मॉडल के बारे में समझेंगे तो उस टाइम पे मैं हिस्ट्री को इसके साथ साथ कवर करूंगा। चलो यार अब कर लेते हैं इस कंपनी को फंडामेंटली एनालाइज। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस कंपनी के बिजनेस मॉडल के बारे में। यहाँ पे कंपनी के बिजनेसेस पांच एरियाज में डिवाइडेड हैं। सबसे पहली कैटेगरी है ऑटोमोटिव और ट्रांसपोर्टेशन की, वहां से आते हैं इनके 52% रेवेन्यूज। उसके बाद 28% रेवेन्यूज आते हैं इनके मीडिया और कम्युनिकेशन से। उसके बाद 10% रेवेन्यूज आते हैं इनके इंडस्ट्रियल डिजाइन से। उसके बाद 6% रेवेन्यूज आते हैं इनके हेल्थ केयर सेगमेंट से और बाकी के 4% रेवेन्यूज आते हैं इनके अदर सेक्टर से। फिर यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऑटोमोटिव और ट्रांसपोर्टेशन सेगमेंट के बारे में। तो जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, यहाँ पे इनके 52% रेवेन्यूज इनके इस सेगमेंट से आते हैं। तो ये कंपनी इस सेगमेंट में काफ़ी फोकस कर रही है। यहाँ पे कंपनी क्या करती है, दूसरी जो ऑटोमोबाइल कंपनीज हैं उन्हें सर्विसेज ऑफर करती है और ये जो सर्विसेज हैं इनकी वो भी आगे पांच एरियाज में डिवाइडेड हैं, जिसमें से पहली कैटेगरी है बॉडी एंड इलेक्ट्रॉनिक्स। इस एरिया में कंपनी ऑफर करती है फ्रंट एंड रियर लाइटनिंग की service, seating system, door and roof system, instrument cluster और स्टीयरिंग सिस्टम। तो अब दूसरी कैटेगरी की बात करें तो वो है टेलीमेटिक्स एंड इंफोटेनमेंट। तो इसमें आती हैं navigation, entertainment system, security and emergency services. तीसरी कैटेगरी है पावर ट्रेन इलेक्ट्रिक्स। तो इसमें क्या आता है, तो इसमें आती है engine management system, turbo charger और ट्रांसमिशन सिस्टम। यहाँ पे फोर्थ कैटेगरी है हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स। इसमें आ जाती हैं hybrid controller, बैटरी मैनेजमेंट, ये सब। फिफ्थ और लास्ट कैटेगरी है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। इसमें हमें देखने को मिलती हैं air bags, parking assistant, anti lock braking system और नाइट विजन सिस्टम जैसी सर्विसेज। तो यार ये तो बात रही कि सेगमेंट के पीछे ये सब कैटेगरीज हैं, बट अगर हम इस कैटेगरीज को रेवेन्यू के बेस पे डिवाइड करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 40% रेवेन्यूज आते हैं इनके इंफोटेनमेंट से, बाकी के 40% रेवेन्यूज आते हैं पीटी और बॉडी इलेक्ट्रॉनिक्स से, और बाकी के बचे हुए 20% रेवेन्यूज आते हैं सेफ्टी एंड सिक्योरिटी से। यहाँ से हमें पता चला कि कंपनी ने एक सेगमेंट के अंदर ही कितना डाइवर्सिफाई कर रखा है। बट यहाँ पे सेगमेंट के साथ एक प्रॉब्लम भी है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि काफ़ी टाइम से ग्लोबल ऑटो सेक्टर काफ़ी ज़्यादा डाउन चल रहा है, और यार जो ऑटो सेक्टर होता है वो इकोनॉमी के साथ चलता है। अगर इकोनॉमी अच्छा करती है तो ऑटो सेक्टर भी अच्छा करता है, और अगर इकोनॉमी बुरा करती है तो यहाँ पे जो ऑटो सेक्टर है वो भी बुरा करता है। बट प्रॉब्लम सिर्फ इतनी सी नहीं है। यहाँ पे जो जे एल आर है, मतलब जैगुआर एंड लैंड रोवर, उसमें यार काफ़ी टाइम से प्रॉब्लम चल रही हैं। ब्रेक्सिट की वजह से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही हैं, जिसकी वजह से जो जे एल आर की सेल्स है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन चली गई है। अब यहाँ पे मैं ब्रेक्सिट को एक्सप्लेन नहीं कर रहा, क्योंकि यार अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आप ब्रेक्सिट को यूट्यूब पे जाके समझ सकते हैं कि ब्रेक्सिट क्या है, ये मतलब कैसे इसका इम्पैक्ट पड़ रहा है जे एल आर पे। तो यार यहाँ पे जे एल आर काफ़ी इश्यूज फेस कर रहा था, और मैं आपको बता देता हूँ जे एल आर Tata Elxsi का सबसे बड़ा कस्टमर है। तो अगर जे एल आर इश्यूज फेस करेगा, उसकी सेल्स डाउन जाएंगी, तो ऑब्वियसली बात है कि यार इसका इम्पैक्ट Tata Elxsi पे भी पड़ेगा। तो पिछले साल 2019 में क्या हुआ, जब इसका इम्पैक्ट Tata Elxsi पे पड़ने वाला था, इन्होंने यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी लगाई। इन्होंने क्या किया, रेलवेज और एयर स्पेस सेक्टर को टारगेट करना शुरू कर दिया, और इन्होंने जल्द से जल्द काफ़ी अच्छी अच्छी डील्स साइन भी कर ली, जिसकी वजह से जे एल आर का इम्पैक्ट इनके ऊपर नहीं पड़ा। और इसके साथ साथ इन्होंने ये भी कहा था कि अब हम हेल्थ केयर, मीडिया, कम्युनिकेशन पे ज़्यादा फोकस करेंगे और इनोवेशन स्टार्टअप्स को एक्वायर करेंगे, और इसलिए ये अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे काफ़ी फोकस कर रहे हैं। चलो यार अब बात कर लेते हैं दूसरी मेन सेगमेंट के बारे में, वो है मीडिया एंड कम्युनिकेशन, और कंपनी को यहाँ से 28% रेवेन्यूज आते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मीडिया के बारे में। तो ये यहाँ पे टीवी ब्रॉडकास्ट सर्विसेज ऑफर करते हैं through different different mediums. But यार यहाँ पे जो ये मार्केट है ये काफ़ी ज़्यादा मैच्योर है, तो इसलिए इन्होंने इस मार्केट में बार बार इनोवेशंस लानी पड़ती हैं। बट यहाँ पे क्या होता था पहले कि जब ये इनोवेशंस लाते थे तो इन्हें गेटवे डिवाइसेस जैसे कि सेट टॉप बॉक्स यार ये बार बार चेंज करने पड़ते थे, जिसमें काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट आ जाती थी। बट अब इन्होंने नई टेक्नोलॉजी यूज़ किया है, इन्होंने क्लाउड बेस्ड डिलीवरी मॉडल्स को यूज़ करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से इनकी रिप्लेसमेंट कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है। और इसके अलावा यहाँ पे ये विजुअल इफेक्ट्स, एनिमेशंस और यूज़र एक्सपीरियंस पे काफ़ी फोकस कर रहे हैं। अब कम्युनिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं, तो ये यहाँ पे कम्युनिकेशन प्रोडक्ट कंपनीज को प्रोडक्ट डेवलपमेंट की, टेस्टिंग की, मेंटेनेंस की और सपोर्ट की सर्विसेज ऑफर करते हैं। यहाँ पे इनका फैल्कन आई नाम से एक मीडिया एंड कम्युनिकेशन का प्रोडक्ट है, जो कि एक ब्रॉडकास्ट ऑटोमेशन सॉल्यूशन है। इस सेगमेंट में इनके पास अच्छा खासा कस्टमर बेस भी है, जैसे कि एयरटेल टीवी, जी टीवी, स्काई और इंटेल। तो यहाँ पे इनका जो कस्टमर पोर्टफोलियो है सेगमेंट में वो काफ़ी अच्छा है। चलो यार अब बात कर लेते हैं थर्ड सेगमेंट के बारे में, और वो है इंडस्ट्रियल डिज़ाइन। और यहाँ से कंपनी को 10% रेवेन्यूज आते हैं। तो जैसे ही हमें नाम से पता चल रहा है कि अपने कस्टमर को design services, product design, visual design and branding, packaging design and graphic design, ये सब सर्विसेज ये कंपनी ऑफर करती है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट सेगमेंट आती है वो है हेल्थ केयर इलेक्ट्रॉनिक्स। ये सेगमेंट Tata Elxsi ने 2008 में शुरू की थी कुछ जापानीज कंपनीज के साथ टाई अप करके। बट उस टाइम पे क्या हुआ यार, इन्होंने इस सेगमेंट को ज़्यादा स्केल नहीं किया क्योंकि यहाँ पे रिस्क फैक्टर काफ़ी ज़्यादा था। बट 2010 में इन्होंने इस सेगमेंट को दोबारा रिकंस्ट्रक्ट किया, बट अभी तक इन्होंने इस सेगमेंट पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे थे। अब इन्होंने इस सेगमेंट पे कुछ फोकस करना शुरू किया है और कंपनी को यहाँ से 6% रेवेन्यूज आते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक और सेगमेंट है जो कि है अदर्स। इसके अंदर सिस्टम इंटीग्रेशन जैसी चीज़ें आती हैं और यहाँ से कंपनी को 4% रेवेन्यू आता है। चलो यार अब बात कर लेते हैं कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बारे में। तो सबसे पहले चलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की ओर। तो अगर हम बात करें कंपनी की रेवेन्यू की, तो यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू कंटिन्यूसली इंक्रीज होते आ रहा है। यहाँ पे 2016 में कंपनी के रेवेन्यूज 1000 करोड़ थे, 2016 में 1200 करोड़, 2018 में 1300 करोड़, 2019 में 1500 करोड़ और यहाँ पे अब इस साल 2020 में 1600 करोड़ हो गए। मतलब पिछले पाँच साल में कंपनी के रेवेन्यूज 13% से बढ़े हैं और अगर हम बात करें पिछले तीन साल की तो वो 9% से बढ़े हैं। तो यार ये तो बात थी सेल्स ग्रोथ की। अब देख लेते हैं कि कंपनी का प्रॉफिट किस तरह से चल रहा है। तो यार यहाँ पे 2017 में कंपनी के नेट प्रॉफिट्स 150 करोड़ थे, 2017 में 170 करोड़, 2018 में 240 करोड़, 2019 में 290 करोड़ और अब इस साल 2020 में 250 करोड़ हो गए। यहाँ पे कंपनी के नेट प्रॉफिट्स भी कंटिन्यूसली इंक्रीज होते आ रहे हैं। 2019 में थोड़े ज़्यादा बढ़ गए थे, बट अभी 2020 में वापस उसी ट्रैक पे आ चुके हैं। तो अगर हम बात करें ओवरऑल ग्रोथ की, तो यहाँ पे पिछले पाँच साल में कंपनी ने 20 परसेंट की ग्रोथ दिखाई है और अगर हम बात करें तीन साल की तो उसमें दिखाई है तेरह परसेंट की ग्रोथ। अब यार ये तो बात थी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। अब चलते हैं बैलेंस शीट की ओर। तो जैसे ही यहाँ पे मैंने पिछले पाँच साल तक का डाटा यूज़ किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्च 2016 से लेकर 2019 तक यहाँ पे कंपनी का डेट जीरो था, बट अभी 2020 में कंपनी का डेट 45 करोड़ पहुंच चुका है। और यार इसके साथ साथ अगर हम रिजर्व्स पर नज़र डालें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कंपनी के रिजर्व्स भी लगातार इंक्रीज होते आ रहे हैं और इस साल 2020 में कंपनी के रिजर्व्स 1000 करोड़ पहुंच चुके हैं। तो यार अगर हम कंपनी के रिजर्व्स को बोरोइंग से कंपेयर करें तो यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि कंपनी अपने डेट को इजीली पे कर सकती है। तो यहाँ पे कंपनी एक तरह से डेट फ्री है। चलो यार अब बात कर लेते हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट के बारे में। तो अगर हम कंपनी के प्रॉफिट बिफोर टैक्स को कंपेयर करें ऑपरेटिंग कैश से, और यहाँ पे ऑपरेटिंग कैश मतलब वो कैश जो कंपनी को अपने बिजनेस से जनरेट होती है। तो अगर हम इन्हें कंपेयर करें तो यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि कंपनी का जो कैश कन्वर्जेशन रेशो है, कैश कन्वर्जेशन रेशो मतलब कंपनी अपनी प्रॉफिट्स को कितनी आसानी से कैश में कन्वर्ट कर पा रही है। तो इस केस में कंपनी का कैश कन्वर्जेशन रेशो काफ़ी अच्छा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फिर अब बात कर लेते हैं कुछ रेशोज के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं आरओई के बारे में। आरओई मतलब कंपनी अपने शेयर होल्डर्स की इक्विटी पर, उनके इन्वेस्टमेंट्स पर कितने रिटर्न्स लेकर आ रही है। तो यहाँ पे कंपनी का पिछले पाँच साल का आरओई है 36% और अगर हम बात करें पिछले तीन साल के आरओई के बारे में तो वो है 32%। इस केस में यार कंपनी काफ़ी अच्छा आरओई लेके आ रही है। अब हम बात करते हैं आरओसीई के बारे में। आरओसीई मतलब हमने जो अपने बिजनेस में कैपिटल लगाया है उस पर हमें कितने रिटर्न्स आए हैं, तो इसे हम कहते हैं आरओसीई। और ये जो कैपिटल होता है ये चाहे डेट के फॉर्म में हो या फिर हमने खुद का लगाया हो, बट अगर हम आरओई की बात करें तो आरओई में सिर्फ इक्विटी को काउंट करते हैं कि हमें इक्विटी पे कितने रिटर्न्स आए हैं। तो यहाँ पे कंपनी का पिछले पाँच साल का आरओसीई 53% है और अगर हम बात करें पिछले तीन साल की तो वह है 47%। इसके अलावा अगर हम बात करें डेट टू इक्विटी रेशो के बारे में तो यार इसके बारे में तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। यहाँ पे इस कंपनी की डेट टू इक्विटी रेशो काफ़ी अट्रैक्टिव है, बट अगर हम बात करें एग्जैक्ट नंबर्स की तो वो है 0.05%, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब बात कर लेते हैं कंपनी की मैनेजमेंट के बारे में। यहाँ पे मिस्टर एन गणपति सुब्रमण्यम इस कंपनी के नॉन एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। सॉरी अगर मैंने गलत स्पेल किया हो। और इस कंपनी के सीईओ और एमडी हैं मनोज राघवन। अभी मैं जब इनके बारे में पढ़ रहा था, इनके इंटरव्यूज देख रहा था, तो यहाँ पे मुझे इस कंपनी की मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी लगी। इसके साथ साथ यहाँ पे हम एक और चीज़ को देख लेते हैं जो कि है प्रमोटर्स होल्डिंग। तो यहाँ पे पिछले काफ़ी टाइम से प्रमोटर्स होल्डिंग सेम रही है और यहाँ पे कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। चलो यार अब फाइनली बात कर लेते हैं वैल्यूएशंस के बारे में और क्या मैं इस कंपनी में भी इन्वेस्ट कर रहा हूँ या फिर नहीं कर रहा हूँ। तो यार ओवरऑल मुझे कंपनी काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पे कंपनी के फंडामेंटल्स भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, बट अगर हम बात करें वैल्यूएशंस की तो मेरे अकॉर्डिंग कंपनी थोड़ी ओवर वैल्यूड है। यहाँ पे मुझे कंपनी थोड़ी महंगी लगी और यार यही रीज़न है कि मैं अभी इस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं कर रहा। यहाँ पे इसके साथ साथ एक और रीज़न है, जो ऑटोमोटिव सेगमेंट है वो इस कंपनी की सबसे बड़ी सेगमेंट है। और अभी जैसे कि मैंने आपको बताया था, जो ऑटो सेक्टर होता है वो इकोनॉमी पे डिपेंड होता है। तो यहाँ पे इकोनॉमी अच्छा नहीं कर रही, तो अभी मेरे अकॉर्डिंग इकोनॉमी काफ़ी टाइम तक अच्छा नहीं करेगी इस सिचुएशन की वजह से। तो अभी इकोनॉमी अच्छा नहीं करेगी, इकोनॉमी और भी ज़्यादा गिर सकती है। तो अगर इकोनॉमी गिरेगी तो उसकी वजह से ऑटो सेक्टर भी गिरेगा, तो अगर ऑटो सेक्टर गिरेगा तो उसका सीधा इम्पैक्ट Tata Elxsi पे पड़ेगा। तो इसी वजह से मैं अभी इस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं कर रहा। इसके साथ साथ अगर हम बात करें रिसेंट क्वार्टर्स की तो यहाँ पे रेवेन्यू कम हुआ है, उसके साथ साथ इसके प्रॉफिट्स भी कम हुए हैं। और ये इसलिए हो रहा है कि यार ये सिचुएशन चल रही है, इकोनॉमी डाउन है, उसकी वजह से जो इनकी डील्स हैं उनमें डिले हो रही हैं। इसकी वजह से इनका सीधा इंपैक्ट इनके क्वार्टर रिजल्ट्स पे पड़ा है। चलिए और अब जल्दी से बात कर लेते हैं कि क्या ये स्टॉक मल्टीबैगर बन सकता है। मुझे पता है कि अब आपसे वेट नहीं हो रहा, तो यहाँ पे यार कंपनी ने कंसिस्टेंटली ग्रोथ दिखाई है। यहाँ पे कंपनी के जो फंडामेंटल्स है काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। यहाँ पे जो कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशो है, यहाँ पे कंपनी का जो डेट है वो यहाँ पे कंपनी एक तरह से डेट फ्री है। पर यहाँ पे एक और जो मेन फैक्टर है वो ये है कि कंपनी इनोवेशन और टेक्नोलॉजी पे काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है। तो अगर हम इन सभी फैक्टर के बेस पे कंपनी को जज करें तो हम कह सकते हैं कि कंपनी शायद मल्टीबैगर बन सकती है। पर यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ, ये कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है और यहाँ से मैं आपको कुछ भी एडवाइस नहीं कर रहा। तो यार बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मुझे कमेंट करके बताओ कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं। मिलता हूँ आपसे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you so much.